क्या आप भी परेशान हैं किसी शेयर से?
किसी शेर ने आप पर किया है अत्याचार?
समझ नहीं आ रहा है, करे क्या? ठोक दीजिए मुकदमा।
ठोक दीजिए मुकदमा कुणाल की अदालत में।
तारीख होगी और होगी पेशी
कटघरा होगा।
ऑर्डर ऑर्डर।
चलेगा मुकदमा
और फिर होगा फैसला। बाजार के जज Kunal Saraogi का इंसाफ कुणाल की अदालत में।
कुणाल की अदालत में।
नमस्कार, जय श्री राम। कुणाल की अदालत में और आज इस विशेष पार्टी में आप सभी का हृदय की गहराइयों से स्वागत, धन्यवाद आप सबका अदालत में समय से आ जाने के लिए। और आज शॉर्ट नोटिस पर शाम के समय और वो भी शुक्रवार के दिन आप सभी का आगमन हुआ इस पार्टी में, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. और जो आपने मेरे जन्म दिवस पर ये शानदार संदेश भेजे हैं, ये बहुत ही आनंदित करने वाले आपकी टिप्पणियाँ और शुभकामनाएँ भेजी हैं, ये पा करके मैं कृतार्थ हो गया हूँ। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तमाम लोग जुड़ गए हैं और मुझे उम्मीद कम थी कि शाम के समय और वो भी वर्किंग डे के दिन शायद ही लोग जुड़े, लेकिन आप लोग सब बड़ी संख्या में जुड़े हैं। खचाखच भरी हुई अदालत और आज अदालत में जलसा है क्योंकि आज आपके इस बंधु का जन्म दिवस है, तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत, धन्यवाद। आज की इस विशेष बर्थडे अदालत में धन्यवाद करूँगा आप सभी का और लगातार इस चैनल का सहयोग करने के लिए, इसको आगे बढ़ाने के लिए, आपके आशीष के लिए, प्रेम के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो लोग इक्विटी रश के फेसबुक पेज के माध्यम से अदालत की कार्रवाई का प्रसारण देख रहे हैं, नमन आप सभी को। और जो लोग इत्मीनान से बाद में जुड़ेंगे कार्यक्रम में, यानी कि इसकी रिकॉर्डिंग देखेंगे, कल देखेंगे अपने तय समय पर 11 बजे, आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज की विशेष रात्रि अदालत लग चुकी है और this is a special Adaalat because of this special reason. तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे भास्कर रेड्डी पलाका साहब हैं जिन्होंने सबसे पहले और बड़ा ही जबरदस्त संदेश भेजा है। कह रहे हैं कि सर आपका सबसे पहले तो जन्म दिवस की शुभकामनाएँ दे रहे हैं, फिर लिख रहे हैं कि मेंटोरशिप यानी कि हमारी टी के पी कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं भास्कर रेड्डी पलाका साहब और चार फीसदी का रिटर्न इन्हें आया है, तो बहुत बहुत शुभकामनाएँ आपको। इसका पूरा श्रेय आपको जाता है।
हम टीकेपी में आपको बताते हैं कि ट्रेड किया कैसे जाता है, लेकिन करना कैसे है, कैसे किया जाता है, ये सारी चीजें सीखने के बाद करना आपको स्वयं होता है। तो सारे निर्णय आपको स्वयं लेने हैं, लेकिन कैसे लेने हैं, किस तरह से निर्णय लिए जाते हैं, ये टीकेपी यानी कि ट्रेडिंग के प्रैक्टिकल्स में आप सीखते हैं। और ट्रेडिंग के प्रैक्टिकल्स का नया क्वार्टर शुरू हो रहा है दिसंबर के महीने में, और अगर अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो अपना भाग्य एक बार आजमा लीजिए, संभव है कि आप उससे जुड़ पाए। सभी से मेरा निवेदन है कि जरूर टीकेपी से जुड़िए। और टीकेपी से जुड़ने के लिए कौन सा पता है जहां जाना है, वो पता आपके सामने equity rush dot com slash TKP पर जाइए और तुरंत प्रभाव से जुड़ जाइए, टीकेपी का हिस्सा बनिए और आप देखेंगे कि आपकी ट्रेडिंग में इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा। धन्यवाद करूंगा सभी लोगों का, देश से जुड़ने वालों का, देश के बाहर से जुड़ने वालों का, और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और जबरदस्त संदेश आ रहे हैं, ऐसे संदेश आ रहे हैं जिनको पढ़ करके हृदय गदगद हो गया है। कुछ ऐसे संदेश आ रहे हैं जैसे ऐसा लग रहा है कि कोई परिवार का सदस्य ही भेज रहा हो। शुभ्राजीत बर्मन साहब शुभकामनाएं भेज रहे हैं, वासुदेव भट्टाचार्य जी भेज रहे हैं, गणेश यादव जी, बीके सिंह साहब, जैन साहब, techno master gaming, Shivaji Satpute, time pass videos और तमाम लोग भेज रहे हैं। अ, बड़े ही जबरदस्त इंटरेस्टिंग संदेश। अजीत सिन्हा साहब आ गए हैं, कॉम्पुटेक आ गए हैं, दर्शन जी आ गए हैं, दिनेश जी आ गए हैं, दिनेश थापा साहब लिख रहे हैं, क्या बहुत बहुत शुभकामनाएं भेज रहे हैं। साथ में अनिरुद्ध कंडोत साहब, अजीत सिन्हा साहब आ गए हैं, रा-, राजेश राठी साहब, दीपक दीप साहब, राहुल शर्मा जी आ गए हैं और, अ, सुदीप सिंगल साहब और बाकी तमाम लोग वक्त निकालकर आज इस पार्टी का हिस्सा बन रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आपको एक और खुशखबरी देनी है कि आपका ये चैनल जिसने हाल ही में अभी 10 लाख यानी कि 1 मिलियन का आंकड़ा पार किया सब्सक्राइबर्स में, यूट्यूब की ओर से गोल्डन बटन भी आ गया है और बहुत जल्द उसको भी मैं आप सबको दिखाऊंगा, तो बहुत जल्द उसका भी अनावरण होगा। और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से। अब देखिए शुरू करते हैं आज के अदालत, और मुझे पता है कि सबका डिनर का समय हो गया है, सबको बहुत से काम लगे हुए हैं, बड़ी मुश्किलों से आज की अदालत में जुड़े हैं केवल हैप्पी बर्थडे कहने के लिए, तो इसीलिए बहुत समय नहीं लूंगा, जल्दी जल्दी बात को निपटाऊंगा, लेकिन आप सबका धन्यवाद आज की इस अदालत में जुड़ जाने के लिए। अम, बड़े ही इंटरेस्टिंग संदेश आ रहे हैं, संदेशों को भी पढ़ेंगे। अच्छा देखिए, आज की अदालत में आप चार्ट से लेकर के किसी भी विषय पर कोई भी, अ, सवाल आपके मन में आता हो, कोई उलझन हो, किसी तरह का द्वंद्व चल रहा हो मस्तिष्क में, किसी तरह का कंफ्यूजन चल रहा हो तो आज की अदालत में जो चाहे पूछिए, दिल खोल करके पूछिए, क्योंकि आज का समय गपशप का है, तो जो मन में आता है वो पूछिए और अदालत में प्रयास करेंगे कि ऐसे सवालों को लेने का जिसमें भी आप कुछ भी पूछ सकते हैं। तो कई सारे प्रश्न आएँगे, अभी उन पर आएँगे, लेकिन उससे पहले आइए सबसे पहले कुछ एक बुनियादी चीजें हैं, जरूरी चीजें हैं जो मेरा दायित्व है आपको बताना, याद दिलाना। तो आइए सबसे पहले ये आपको बताए देता हूं। देखिए, याद रखते हैं आप हमेशा, लेकिन फिर याद दिला दूं कि investment in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. यानी निवेश करना जोखिम भरा काम होता है, बाजार के जोखिमों के अधीन होता है और इसलिए जरूरी है कि सारे दस्तावेज आप पूरा अध्ययन करें उनका और उसके अलावा सारी जानकारी हासिल करें और उसके बाद ही कोई निवेश करें, किसी के कहे सुने पर, किसी के एडवाइस पर, क्योंकि किसी ने कह दिया या मैंने कह दिया, किसी भी अन्य व्यक्ति ने कह दिया, बस उसकी बात सुनकर के कोई निर्णय ना ले, अपने विवेक का इस्तेमाल करें और आप में वो विवेक जागृत हो। इसी के लिए ये चैनल बना है और कई सालों से लगा हुआ है कि आप में वो ताकत आए, वो आप में क्षमता आए कि आप सही निर्णय ले पाए। तो सही निर्णय लीजिए, अपने विवेक से लीजिए, पूरी तहकीकात करके लीजिए। ये आप सबसे मेरा निवेदन है। और एक निवेदन और है जो मैंने पिछले अदालत में भी और उससे पिछली अदालत में भी आपसे किया था, फिर एक बार दोहरा देता हूं कि मेरा कोई टेलीग्राम चैनल नहीं है। अगर आप किसी भी ऐसे टेलीग्राम चैनल से जुड़े हैं, किसी भी ऐसे इंस्टाग्राम चैनल से जुड़े हैं और हाल में मेरे संज्ञान में लाया गया है कि कई सारे ऐसे फेसबुक पर मैसेजेस डीएम आ रहे हैं जो कि फेक आईडीज से भेजे जाते हैं और जिसमें कहा जाता है कि मैं आपको एडवाइजरी दूंगा या मेरे साथ मिलकर ट्रेड कीजिए या क्रिप्टो में आइए ट्रेड करते हैं, पैसा दुगना तिगुना हो जाएगा, लॉस पूरा हो जाएगा। याद रखिए, सारे ऐसे आपको जो भी प्रस्ताव आ रहे हैं पूरी तरह से सौ फीसदी फेक लोग भेज रहे हैं, बहरूपिये भेज रहे हैं और इनसे आपको सावधान रहना है। मेरा कोई टेलीग्राम चैनल नहीं है जिसमें एडवाइजरी मिलती हो, मेरा कोई भी इंस्टाग्राम पर चैनल नहीं है जिससे एडवाइजरी मिलती हो या अश्योर्ड रिटर्न मिलता हो। तो कोई भी ऐसे चैनल से आप जुड़े हैं, कोई भी ऐसा संदेश हाल फिलहाल में आपके पास आया है तो पूरी तरह इग्नोर कर दीजिए और तुरंत प्रभाव से चैनल को रिपोर्ट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये भी आपको बताना जरूरी था। चलिए अब लग जाते हैं काम पर, कुछ बातें करेंगे, गपशप करेंगे। आज बड़ी तसल्ली से बातचीत होगी। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। क्या गजब के संदेश आ रहे हैं, आप लोग जिस प्रकार से आ, संदेश भेज रहे हैं वाकई में बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे बड़ी खुशी है कि आज मैंने बर्थडे के दिन अदालत रखने का निर्णय लिया। Thank you so much. अच्छा, इसके बाद आइए फटाफट कुछ एक सवालों के जवाब मैं दूंगा, लेकिन उससे पहले चार्ट्स देख लेते हैं हमेशा की तरह। तो आइए सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले निफ्टी का चार्ट एक नजर देखते हैं।
तो ये हमारी निफ्टी का वीकली चार्ट है, कोई खास बदलाव तो इस सप्ताह नहीं हुआ। फ़ीसदी के लिहाज से देखें तो कोई आधा परसेंट के आसपास की तेज़ी रही तो ठीक ठाक रहा बाज़ार, बट नो बिग शेक्स, लगभग वही स्थिति है जो पिछले सप्ताह थी। तो कुल मिलाकर ना तो कोई मायूस होने की आवश्यकता है, ना ही कोई अत्याधिक आपको उत्साहित होने की आवश्यकता है। कुल मिलाकर वही स्थिति है जो पिछले सप्ताह थी। निफ्टी में भले ही कुछ ना हुआ हो, लेकिन बाकी जो ब्रॉडर बाज़ार है उसमें बहुत गतिविधि हो रही है। ये समय है पैसा बनाने का, तो यहाँ पर आपको आँखें खोल कर रखनी है, कान खोल करके रखने। जो कुछ अभी तक आपने इस चैनल के माध्यम से, इतने सारे वीडियोस के माध्यम से जो कुछ सीखा है, उसको अमली जामा पहनाने का समय है ये। अब ये समय में आप चूक गए, सोचते रह गए, तो फिर देखिए रैलीज हाथ से निकल जाती हैं, मौके हाथ से निकल जाते हैं, फिर बाजार से फिर से एक रेंज में चला जाएगा, तब आप मलाल करेंगे, यार काश तब ले लिया होता। तो ये समय बहुत सोच समझकर सही निवेश करने का है। आपके सामने निफ्टी की चाल है। बहुत से लोग मान रहे हैं कि बाजार में बड़ी गिरावट आएगी। कितने ही वक्ता, कितने ही बाजार के जानकार प्रतिदिन आपको कहेंगे कि बाजार गिर रहा है, लेकिन चार्ट तो ऐसा नहीं कह रहा है। तो इसीलिए आपको चार्ट्स पर यकीन रखना है। निर्णय अंतिम हमेशा चार्ट का होगा और चार्ट पर फिलहाल कोई ऐसा खास संकेत नहीं है। अच्छा, अब देखिए, अगर मान लीजिए हम यहाँ कहें कि आइए लाइन ऑफ कंट्रोल अंकित कर दें, तो कहाँ डलेगी? वो यहाँ डल जाएगी। तो ये निफ्टी की लाइन ऑफ कंट्रोल है जो आज हमने डाल दी। तो ये निफ्टी की चार्ट की लाइन ऑफ कंट्रोल है। अब देखिए 19,000 के नीचे जाएगा तब कोई स्ट्रेस लेना है। अभी 19,000 के स्तर से 800 अंक ऊपर निफ्टी ट्रेड कर रहा है, तो कोई खास ऐसे चिंता की वजह नहीं है। ये निफ्टी आपके सामने। बैंक निफ्टी आइए देखते हैं। हाँ, बैंक निफ्टी में जो पैटर्न था जिसकी चर्चा हम लोग कर रहे थे वो है डबल टॉप पैटर्न। अभी तक ये डबल टॉप नेगेट नहीं हुआ है, यानी कि इसका असर समाप्त हो गया ये कहना उचित नहीं है। रिकवरी हुई निफ्टी के साथ इस सप्ताह बैंक निफ्टी भी तेज रहा, लेकिन कोई खास बढ़त नहीं आई। अभी भी बैंक निफ्टी पर नेगेटिव बायस बना हुआ है, जबकि निफ्टी पॉजिटिव दिखती है। तो ये आपको चार्ट देख करके समझ आता है। निफ्टी, बैंक निफ्टी हमने देखी। और आइए एक दफे यूएसडी आईएनआर भी देख लेते हैं। ये आपके सामने यूएसडी आईएनआर, और यहाँ पर भी कुछ खास नहीं हो रहा है। यहाँ पर भी चीजें वैसे ही चल रही हैं जैसे पहले चल रही थी, तो कोई खास परिवर्तन यहाँ पर भी नहीं दिख रहा है। आ, चलिए, तो डॉलर का चार्ट है। डॉलर में कुछ मामूली सी तेजी देखने को मिल रही, रुपए में कुछ मामूली सी कमजोरी देखने को मिल रही। तो ये निफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, डॉलर हो गया। आइए नेस्डैक भी देख लें। ये आपके सामने नेस्डैक, नैस्डैक अच्छी खासी तेजी बनी, जैसे ही डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल लाइन से बाहर आया नैस्डैक, जबरदस्त तेजी बनी पिछले दो तीन सप्ताह में और अब रेजिस्टेंस के करीब नैस्डैक विचरण कर रहा है। रेजिस्टेंस बिल्कुल इन्हीं स्तरों के आसपास है जहां फिलहाल ट्रेड हो रहा है और ये लेवल्स पार हुए यानी कि चौदह तीन सौ के ऊपर नैस्डैक निकला तो फिर और तेजी बनेगी। तो कुल मिलाकर चीजें ठीक है, ग्लोबल संकेत ठीक हैं, डोमेस्टिक संकेत ठीक हैं, तो कुल मिलाकर चीजें ठीक हैं। और ये जो स्थिति है यहाँ पर आपको कॉशियसली ऑप्टिमिस्टिक हो जाना चाहिए, यानी कि आपको थोड़ा संयम रखना है, बहुत उत्साहित नहीं होना है, सावधान होकर के चलना है। ये बाजार ही सावधानी का है, लेकिन ये नहीं भूलना है कि अत्याधिक सावधानी के चलते मौकों को ना छोड़ दें आप। तो ये नैस्डैक, डाउ जोन्स आपके सामने, डाउ जोन्स डाउ जोन्स ज्यादा मजबूत दिखता है। देखिए पिछले चार सप्ताह में क्या उछाल डाउ जोन्स में आया, बत्तीस पांच सौ, पैंतीस तीन सौ, यानी कि लगभग सात आठ परसेंट की एक तरफा तेजी हमने डाउ जोन्स में पिछले चार पांच सप्ताह में एक महीने भर में देख ली है। तो बड़ी जबरदस्त तेजी डाउ जोन्स में चल रही है। तो कुल मिलाकर चीजें ठीक हैं। हाँ, अब देखिए सबसे काम का जो चार्ट है वो है निफ्टी स्मॉल कैप, जिसके दर्शन किए बिना तो कोई अदालत पूरी होती नहीं है। ये आपके सामने निफ्टी स्मॉल कैप, इस सप्ताह स्मॉल कैप नहीं चले, लार्ज कैप थोड़ा ज्यादा चले, लेकिन स्मॉल कैप भी गिरे नहीं, टिके हुए हैं। और सेक्टर रोटेशन हो रहा है, कुछ अन्य सेक्टर जो अभी तक थोड़े पिछड़े हुए थे वो थोड़े आगे आ गए हैं, तो ये क्रम चल रहा है। लेकिन कुल मिलाकर चीजें ठीक हैं, स्थिति अच्छी है। और स्मॉल कैप इंडेक्स की बात आई तो एक सवाल आया था अभी कुछ समय पहले, किसी ने किया था, उनका यह कहना था कि जो हमारा स्मॉल केस चल रहा है वो रॉक कर रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, बहुत जबरदस्त प्रदर्शन हो रहा है, और उस स्मॉल केस के बारे में भी जरूर बताइए। तो स्मॉल केस हमारा बड़ा अच्छा काम कर रहा है और आप सभी जानते हैं स्मॉल केस के बारे में। Kunal Saraogi स्मॉल केस है, आपको इस वेबसाइट पर जाना है अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो सारी डिटेल्स आपको वहां से प्राप्त हो जाएंगी। और कहीं मत चले जाइएगा, भटक मत जाइएगा। ये है पता Kunal Saraogi dot small case dot com, और यहाँ आप जाएंगे तो इस स्मॉल केस से जुड़ी पूरी जानकारी आपको मिलेगी। स्मॉल केस में कई सारे चार्ट्स को रिसर्च किया जाता है और सबसे उम्दा चार्ट्स की चर्चा इस स्मॉल केस में होती है। इसके सदस्य आप बन सकते हैं और ये स्मॉल केस बड़ा जबरदस्त प्रदर्शन कर रहा है। तो इसके बारे में जानने के लिए आप इस वेबसाइट पर जा सकते हैं। और स्मॉल कैप में जो तेजी बन रही है उसके मुकाबले जो शेयर स्मॉल केस में हम लोगों ने जिस पर रिसर्च की हुई है, जिसकी बात होती है, वो स्टॉक्स बेहतर कर रहे हैं और ये आपको वो भी बता सकेंगे जिन्होंने इसको सब्सक्राइब किया हुआ है।
एक हमारे होरवी साहब हैं और हैप्पी बर्थडे लिख रहे हैं, साथ में लिखते हैं कि sir view on Angel One for short term. भाई एंजल वन भी हमारे स्मॉल केस का हिस्सा है, यानी कि जो Kunal Saraogi स्मॉल केस है, वेल्थ क्रिएटर स्मॉल केस है, उसमें एंजल वन को भी जगह दी गई है और एंजल वन बहुत जबरदस्त प्रदर्शन कर रहा है। एक और शेयर जो कि ये देखिए एंजल वन, और ये डिस्क्लेमर भी समझ लीजिए कि Kunal Saraogi स्मॉल केस का हिस्सा है एंजल वन, तो पहले इस पर रिसर्च हम लोग शेयर कर चुके हैं और जब हमने रिसर्च शेयर की थी उस जमाने में तो शेयर बड़ा ही नीचे के स्तरों पर ट्रेड करता था, कोई तेरह चौदह सौ, आज ये तीन हजार रुपए का हो गया एंजल, और गजब की तेजी बनी इसमें, शानदार अद्भुत तेजी बनी। सारे ब्रोकर्स ब्रोकरेजेस के जो शेयर्स हैं उनको पीछे मीलों दूर छोड़ करके नई ऊंचाइयाँ छूता हुआ तीन हजार के ऊपर एंजल ब्रोकिंग। अब देखिए शेयर का चार्ट पहचानना, ब्रेकआउट पहचानना बड़ी बात नहीं। आप में से बहुत से लोग जो नियमित अदालत में जुड़ते हैं उन्होंने एंजल का चार्ट देखा होगा, राउंडिंग बॉटम पैटर्न देखा होगा, ब्रेकआउट देखा होगा, कईयों ने हिस्सा भी लिया होगा। सबसे बड़ी ताकत की बात यह है कि क्या इसको होल्ड कर पाए आप, या हल्के फुल्के प्रॉफिट में ही प्रॉफिट के लालच में आकर स्वयं को रोक नहीं पाए, प्रॉफिट बुक करके बाहर आ गए। कितने लोग हैं जो इसको होल्ड कर पाए? तो यह है असली परख, और यही चीज आपको स्मॉल केस से समझ आती है। तो स्मॉल केस का हिस्सा बनिए, और ये मेरी अपील रहेगी सभी को। जबरदस्त प्रदर्शन चल रहा है, तीन हजार के ऊपर एंजल वन का चार्ट ट्रेड हो रहा है, गजब का चार्ट है। और इस पर प्रश्न किया हमारे होरवी साहब ने। वाह, बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं। वाह, ग्रेट ग्रेट ग्रेट। अच्छा, एक हमारे मनमोहन शर्मा जी हैं जो बड़ी अच्छी एक शुभकामना भेज रहे हैं। वो कहते हैं कि सर जन्मदिन मुबारक हो, ईश्वर करे आपके हर पांचवें बर्थडे पर इंडेक्स हर बार दस हजार बढ़ा हुआ हो। अरे बाप, यानी कि ये कह रहे हैं कि कंपाउंडिंग हो और दस हजार पॉइंट्स निफ्टी बढ़ जाए। कौन सा इंडेक्स ये तो इन्होंने नहीं लिखा, लेकिन मैं अज्यूम कर रहा हूं कि ये निफ्टी की बात कर रहे होंगे। हम तो निफ्टी की बात दिन रात करते रहते हैं। तो दस हजार अंक निफ्टी हर पांच साल में बढ़ता रहे, ऐसी शुभकामनाएं भेज रहे हैं। वाह, क्या गजब की सोच पाई है आपने। तो इसके अलावा बहुत शानदार बड़े अच्छे सवाल आ रहे हैं, कई सारे चार्ट्स पर सबकी रुचि है और बड़े ही इंटरेस्टिंग सवाल आ रहे हैं। एक सवाल किसी का आया था, भी मैंने नाम मिस कर दिया, लेकिन बड़ा अच्छा, हाँ, गणेश वर्मा जी का सवाल था, हमारे टीकेपी फोर में सदस्य थे।
और वो कह रहे हैं कि भाई मुझे सर एक बड़ी बुरी आदत है, आदत ये है कि मैं जल्दी प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ, यानी कि जितना लंबा रखना चाहिए उतना रख नहीं पाता हूँ, जल्दी ही प्रॉफिट बुक कर लेता हूँ, बाद में बड़ा दुख होता है। और इससे ये बड़ी समस्या है बहुत सारे लोगों को है कि प्रॉफिट जल्दी बुक हो जाता है, लॉस में बड़े ही पेशेंस से लोग होल्ड करते हैं। अब आप टीकेपी में रहे हैं तो मैं मान के चल रहा हूं कि एग्जिट तो समय पर कर लेते होंगे लॉस वाली पोजीशन को, लेकिन हाँ प्रॉफिट की पोजीशन को भी समय से पहले निकाल देने की आपकी एक आदत है। ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई असाधारण नहीं है, तमाम लोगों को ये समस्या पेश आती है और इसका निदान, इसका समाधान बहुत मुश्किल नहीं है, केवल आपको साइकोलॉजिकल हैक्स का इस्तेमाल करना है। देखिए ये समस्या उतनी भी सहज नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। अगर आप सोचिए कि मैं संकल्प करता हूं कि आज के बाद पूरा पूरा मूव लूंगा, प्रॉफिट को जल्दी बुक नहीं करूंगा, सौ रुपए पर खरीदा, चार्ट पर बाय के संकेत बने हुए हैं, तो फिर 105 पर क्यों एग्जिट करें, हमें कैसे पता शेयर 120 नहीं होगा, 150 नहीं होगा। तो देखिए कह देना आसान है, करना बहुत मुश्किल है। करने के लिए आपको अपनी दिमागी सोच को बदलना पड़ेगा, जो वायरिंग है दिमाग की उसको बदलना पड़ेगा, आसान काम नहीं होता है। लेकिन उसके भी तरीके बने हुए हैं, क्योंकि ये समस्या केवल आपकी नहीं है, सभी की है। सबसे पहले पोजीशन घटाइए, जिस भी लेवल पर काम करते हो उस पोजीशन को कम कीजिए। पोजीशन कम करते ही आप रूल्स को फॉलो करने लगेंगे, आप अनुशासन में आ जाएंगे और फिर आप देखेंगे परिणाम आपको इतर आते हुए दिखेंगे। तो इसीलिए सबसे पहले you must reduce positions, then you will become more disciplined as a trader. और इसको याद रखिए, थोड़ा डिटैचमेंट लाइए ट्रेडिंग से, ट्रेडिंग से चिपके मत जाइए। देखिए बहुत से लोग मैंने देखे हैं ट्रेडिंग के बारे में ही दिन रात सोच सोच कर घुलते रहते हैं। भाई देखिए ट्रेडिंग से थोड़ी दूरी बना करके रखनी है, तभी आप ये निर्णय ले पाएंगे सही समय पर। आ, बहुत शानदार सवाल आ रहे हैं। एक चार्ट जिसको देखे बिना आज की अदालत पूरी नहीं हो सकती, वो चार्ट है एसजेवीएन का, जिस पर अनेकों प्रश्न आए हैं। तो आइए चार्ट पर निगाह डालते हैं। यह है सतलुज जल विद्युत निगम, कहां से चला? बत्तीस तैंतीस से आज हो गया बयासी, रुकने का नाम नहीं ले रहा है, लगातार तेजी दिखा रहा है, अभी भी बड़ा दम दिखता है। और जो इतनी बड़ी दौड़ लगा लेने के बाद भी अगर सांस लेने के लिए भी न रुके तो फिर उसको क्या कहा जाए? उसको कहते हैं कि ये प्रोफेशनल है, पेशेवर है। और यही होता हुआ बड़ा शानदार अपमूव है। ऐसा इसके इतिहास में 2010 के बाद से इतिहास उपलब्ध है, 2023 चल रहा है, 13 वर्षों में हमने इस स्टॉक में इस प्रकार की तेजी नहीं देखी।
कभी ये शेयर्स भी ऐसी तेजी दिखाएँगे, कल्पना 2000 अगर आपको मैं 15 में 16 में 17 में कहता कि क्या सतलुज जल विद्युत निगम कभी नब्बे रुपए हो जाएगा, तो मानना मुश्किल काम था, क्योंकि इतनी धीमी गति से चलने वाला शेयर था। आज देखिए कहाँ उड़ान भर रहा है। तो बयासी रुपए का भाव है, लाइन ऑफ कंट्रोल अवश्य डाल लीजिए, और वो डालना में तो अब तक आप माहिर हो गए हैं, यहाँ कहीं लाइन डाल दीजिए और निश्चिंत हो जाइए। ट्रेंड तो बड़ा जबरदस्त है। किसी भी ट्रेंड को ये ना समझिए कि बस बहुत बढ़ गया अब तो गिरेगा, देखना औंधे मुंह। जो बढ़ रहा है वो ये मान करके चले कि उसी के बढ़ते रहने की संभावनाएं ज्यादा होती हैं। यही डाउ थ्योरी का सार है और ये चार्ट रीडिंग का भी सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। तो इस चीज को याद रखिए कि हम ये मान करके चल रहे हैं कि ट्रेंड पॉजिटिव है। अड़सठ रुपए के आसपास लाइन ऑफ कंट्रोल डालिए और एसजेवीएन बाजार का सबसे अग्रणी शेयर बना हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है, आगे से चल रहा है, सबसे आगे चल रहा है। तो एसजेवीएन कई सारे लोगों के मन में इसको लेकर के प्रश्न थे। बहुत सारे लोग आप में से ऐसे होंगे जिनके हाथ में एनएचपीसी, एसजेवीएन और इस प्रकार के अन्य शेयर्स थे, लेकिन हल्का फुल्का प्रॉफिट लेकर आरईसी, पीएफसी या इस तरह के शेयर्स में बहुत जल्दी निकल गए। लोगों के पास सीडीएसएल था, बीएसई के शेयर्स थे, लेकिन कहां पहले ही बेच गए और उसके बाद बड़ी जबरदस्त तेजी हुई। तो इसीलिए याद रखिए कि शेयर्स को होल्ड करने की ताकत अपने में पैदा करना ये सबसे इंपॉर्टेंट निर्णय है और इस पर फोकस कीजिए। कई सारे प्रश्न आ रहे हैं, कई सारे सवाल लोगों के मन में आ रहे हैं, उन सवालों की बात करेंगे, चार्ट्स की चर्चा करेंगे। ढेरों चार्ट्स हैं, कुछ चार्ट्स मेरे मन में भी हैं जो आज आपके सामने रखूंगा। राजेंद्र गुप्ता जी इस बीच जन्म दिवस की शुभकामनाएं भेज रहे हैं। बप्पादित्य चैटर्जी साहब पूछ रहे हैं कि पीएफसी का चार्ट देखिए। केरलाई ट्रेडर साहब कह रहे हैं कि मैकडॉवल का चार्ट देखिए। तो चार्ट्स तो अनेकों हैं जो देखे जा सकते हैं, लेकिन हम चुनिंदा चार्ट्स की चर्चा कर रहे हैं, वो चार्ट्स जिनको देखना चाहिए, जिनको समझना चाहिए आपको, और स्टडी करें इन चार्ट्स को। किसी में भी कोई खरीदारी या बेचने की राय नहीं है, याद रखिएगा इस बात को। अदालत में कभी भी खरीदारी बेचने की राय नहीं मिलती है। अदालत में केवल उस समय के सबसे इंपॉर्टेंट चार्ट्स की हम लोग चर्चा करते हैं कि कौन से चार्ट में क्या हो रहा है, कहां कौन सा पैटर्न बन रहा है, कौन सा अवसर कहां पर है, इन तमाम चीजों की बातचीत करते हैं। अच्छा भाई, तो देखिए कई सारे चार्ट्स हमने देखे। एक सवाल अभी भी आया है और ये भी इंटरेस्टिंग चार्ट है कि भाई जब पूरा पावर क्षेत्र चल रहा है तो ये टाटा पावर ने ऐसा क्या किया है कि इसमें इतना मोमेंटम नहीं बना है, ये है प्रश्न। तो ये आपके सामने टाटा पावर, अब देखिए तेजी बनी, लेकिन सरकारी कंपनियों में तेजी बन रही है, जो निजी कंपनियां उस तरह से परफॉर्म नहीं कर रही। टाटा पावर के इस वीकली चार्ट को देखेंगे तो बड़ा अच्छा चार्ट लग रहा है मुझे। उसकी वजह क्या है कि जो चार्ट बड़ी आसानी से क्लैरिटी से समझ आ जाए उस चार्ट को अच्छा कहा जाएगा। ये है आपके सामने रेजिस्टेंस की लाइन वन टू एट्टी, 280 पार होगा तो इस चार्ट पर नई तेजी बनते हुए आपको दिखेगी। तो टाटा पावर का ये चार्ट है, बाकी स्टॉक्स को अंडर परफॉर्म कर रहा है। पावर क्षेत्र के जो अन्य शेयर्स हैं वो अद्भुत तेजी दिखा रहे हैं। इसमें उस तरह की बेलगाम तेजी नहीं है, लेकिन किसी भी तेजी को आने से पहले उसके लिए बंदोबस्त होता है। तो यहाँ पर भी बंदोबस्त चल रहा है, ऐसा चार्ट देखकर आप कह सकते हैं। लाइन बना लें और लाइन चार्ट पर अंकित कर दें। अच्छा देखिए, मैं कई बार देखता हूं कि लोग बड़े ही दुख करते हैं इस बात का कि मैं इसको कब से ट्रैक कर रहा हूं, देखो चला नहीं, अरे ये क्यों नहीं चल रहा है। भाई देखिए, इसमें आपने क्या मेहनत की है? कुछ नहीं, दो रेखाएं तो डाली हैं। तो इत्मीनान से वेट कीजिए, समय आने दीजिए। समय पर आपका कोई इख्तियार नहीं है, किसी का भी कंट्रोल टाइम पर नहीं है। कब मौका बनेगा ये हम नहीं जानते। हम खरीद लें उसके बाद शेयर बढ़ेगा, इसकी कोई गारंटी विश्व में किसी के पास नहीं है। गिरेगा तो हम कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे, कैसे निपटेंगे उस स्थिति से, ये हमें आना चाहिए। बढ़ेगा तो हम उससे कैसे निपटेंगे, ये भी हमें आना चाहिए। देखिए, कभी भी आप कोई खेल खेलते हैं तो सारे आपके पत्ते आपके हक में आए जरूरी नहीं है, कभी आपके विपरीत परिस्थितियां भी आती हैं। तो अच्छा खिलाड़ी वो है जिसको पता है कि विपरीत परिस्थितियों में, मान लीजिए आप क्रिकेट खेल रहे हैं, पिच आपके अनुरूप नहीं है, क्रिकेट खेल रहे हैं, सामने वाली टीम की तैयारी और उनका टैलेंट ज्यादा है, कैसे स्थिति से निपटना है इसकी तैयारी आपको करनी होती है। तो याद रखिए कि अगर आपके विपरीत स्थिति है तो कैसे निपटना है और आपके फेवर में है तो उस पर कैपिटलाइज कैसे करना है, इन दोनों चीजों के विषय में आपको सोचना है और यही इंपॉर्टेंट चीज है। तो टाटा पावर में लाइनें डाल दीजिए, छोड़ दीजिए, बाकी उसके अलावा बहुत विकल्प हैं। हम वहां जाएंगे, उस चार्ट पर फोकस करेंगे जिसका चार्ट अव्वल हो, उम्दा हो, सर्वश्रेष्ठ हो। तो उन चार्ट्स की तलाश कीजिए, बाजार में अवसरों का अभाव नहीं है। तो देखिए, हमने कई सारे चार्ट्स की चर्चा की। सबसे इंपॉर्टेंट, हाँ, अब देखिए दो सेक्टर हैं जिस पर आपको फोकस करना चाहिए जहां पर जबरदस्त तेजी बन रही। एक तो देखिए बेतहाशा तेजी हमने शुक्रवार को आते हुए देखी इंश्योरेंस शेयर्स में। काफी समय से पिछड़ रहे थे, पीछे चल रहे थे, बाजार की तुलना में कमतर प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन अब उन्होंने अपनी दिशा और चाल बदल ली है, ये चार्ट कह रहे हैं। तो इंश्योरेंस के शेयर देखिएगा। साथ ही चीनी के शेयर्स में हम एक अद्भुत तेजी देख रहे हैं, तो इन चार्ट्स पर भी निगाह रखिएगा। एक चार्ट है बलरामपुर चीनी का आपके सामने, ब्रेकआउट इस सप्ताह आते हुए देखा। ये केवल इसी शेयर की कहानी नहीं, कोई भी अगर आप चीनी शेयर उठाएंगे तो वहां पर आपको अच्छा मोमेंटम बनता हुआ दिख रहा है। तो शुगर स्टॉक्स को ट्रैक कीजिए, फोकस कीजिए, इंश्योरेंस कंपनियों को फोकस में रखिए, वहां पर बड़े सारे अवसर पैदा हो रहे हैं, कई सारे शेयर तेज रफ्तार बढ़ रहे हैं और इस सप्ताह गजब की तेजी कई सारे इंश्योरेंस प्लेयर्स में आती हुई दिखी है। तो जहां बाजार का मोमेंटम है वहां ध्यान दीजिए, वहीं पैसा बनता है, वहीं फोकस करना है और अभाव नहीं है विकल्पों का। बाजार अगर रुक भी गया, थोड़े समय के लिए ठहर भी गया, तो भी मौके का अभाव नहीं। रंजीत जी कह रहे हैं कि जन्मदिन की शुभकामनाएं। टीसीआई लिमिटेड, अच्छा चलिए टीसीआई का भी चार्ट देखेंगे। किसी ने आईओएल और गल्फ ऑयल पर भी एक प्रश्न किया था, उस चार्ट को भी देखेंगे। <clears throat> अच्छा एक चीज और आपको बताता हूं, देखिए आजकल जैसे बैंकिंग शेयर्स थोड़ा बैकफुट पर है, तमाम बाजार बढ़ रहा है, बैंक शेयर्स नहीं बढ़ रहे हैं। तो याद रखिए अब आपका काम क्या है, जब कभी किसी सेक्टर को पिछड़ते, लड़खड़ाते हुए, लुढ़कते हुए देखें, बाजार आगे तेजी से बढ़ रहा हो, वो सेक्टर पीछे हट रहा हो, तो मान करके चलिए कि यही अवसर छिपा है। करना यह है कि वो चार्ट खोजना है जो इस कमजोर सेक्टर में बाजार को आउट परफॉर्म कर रहा है और सेक्टर से भी आगे चल रहा है। हमेशा कमजोर सेक्टर का एक लीडर होता है जिसमें बड़ी ताकत होती है, जिसको बेचने में सब संकोच करते हैं। उस लीडर को आइडेंटिफाई करना है कमजोरी में। जैसे ही उस सेक्टर का समय आता है, सबसे तेज रफ्तार बढ़त उसी लीडर के शेयर में होती है। तो जो उस सेक्टर में सबसे कम गिरा है, जो ताकत दिखा रहा है, कुछ सेक्टर ऐसे भी, कुछ चार्ट्स ऐसे भी होते हैं, पूरा सेक्टर गिर रहा है, वो अकेला ताकत दिखा करके पॉजिटिव क्लोज दे रहा है, नए हाइज बना रहा है, बाकी बाजार कमजोर है, ये हाइज बना रहा है, तो मान करके चलिए कुछ विशेष उस चार्ट पर है। ऐसे चार्ट्स को खोजिए, थोड़ी मेहनत कीजिए। इतना बड़ा बाजार है लेकिन उससे बड़ा कंपटीशन है, कट थ्रोट कंपटीशन है। आप सोच रहे हैं आप ही अकेले हैं, ऐसा नहीं है। ट्रेडिंग में कई बार ऐसी गलतफहमी हो जाती है क्योंकि हम किसी को देखते नहीं। मान लीजिए एक बड़ी मंडी में आप आए जहाँ लाखों लोग एक साथ ट्रेड कर रहे हैं, आपने पढ़ा होगा कि 10 करोड़ डीमैट खाते हो गए हैं सीडीएसएल में। तो कल्पना कीजिए कि कितना व्यापक, कितना बड़ा बाजार है, लाखों लोग एक साथ ट्रेड कर रहे हैं, कितना शोरगुल है, कितनी आवाजें हैं, कितनी मुश्किल है ये समझना कि कौन क्या कह रहा है। तो याद रखिए कि क्योंकि आप स्क्रीन देखते हैं, लोगों को नहीं देखते हैं, ये मत सोचिए कि आप अकेले हैं, बहुत सारे लोग इस बाजार में जुड़े हुए हैं। और हमारा काम क्या है कि हमें इस शोरगुल में समझना है कि असली अवसर कहाँ छिपे हुए हैं। तो you are up against thousands, millions of people जो कि देश दुनिया में ट्रेड कर रहे हैं। तो इसीलिए यहाँ पर अवसर भी हैं और यहाँ खतरे भी हैं। इन दोनों चीजों को ध्यान में रख करके एक ठोस रणनीति बनाकर प्रोफेशनली ट्रेड करना है। मेरा मानना यह है, और यह कहने में मुझे जरा भी संकोच नहीं हो रहा है, काफी गर्व होता है कि जो लोग इस चैनल से जुड़े हुए हैं, नियमित रूप से अदालत में आते हैं, चार्ट्स देखते हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल अपने चार्ट्स पर अंकित करते हैं, साइंटिफिक ढंग से ट्रेड करते हैं, पूरे कॉन्सेप्ट को समझते हैं, ये नहीं सोचते हैं कि भाई अच्छा ये स्टॉक है डबल हो जाएगा क्योंकि साहब कह रहे हैं या यहाँ से खबर आई है, ये फला चल रहा है। बिल्कुल ऐसा नहीं करते हैं जो प्रोफेशनली काम कर रहे हैं। स्टॉप लॉस का ख्याल रखते हैं, पोजीशन साइजिंग का ख्याल रखते हैं, वो जबरदस्त काम कर रहे हैं।
और मुझे इस बात का गर्व है कि they are doing wonderful work और आ, कैसा भी बाजार हो ऐसे लोग टिके हुए हैं। और मुझे इसको देखकर आप लोगों के जो संदेश मुझे मिलते हैं अलग अलग मंचों पर आप मिलने का अवसर मिलता है, सुनकर बड़ा अच्छा लगता है। और मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में इससे भी बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे आप सभी को। एक हमारे सैपान शेख साहब हैं, वो कह रहे हैं मैं सैपान शेख हूँ और मुझे लॉस हुआ है 16 लाख रुपए का नुकसान ऑप्शन ट्रेडिंग से इन्होंने किया है अनफॉर्चुनेटली। तो भाई सैपान जी, you have to rework. बहुत सारे लोग हैं जो ऑप्शंस में लॉस करते हैं, डेरिवेटिव ट्रेड करके लॉस करते हैं। सबको मेरा निवेदन है कि अपनी सोच बदलिए। बाजार केवल ऑप्शन का बाजार नहीं है, बाजार बहुत बड़ा है। वो कीजिए जिसके लिए आप में स्किल है, वो कीजिए जिसका आपके पास रिस्क एपिटाइट है। ये भी मत सोचिए कि अगर लॉस ऑप्शन से हुआ है तो उसकी भरपाई ऑप्शन के ही ट्रेडिंग प्रॉफिट से होगी, ऐसा नहीं है। बहुत बार कुछ चीजें हम कर नहीं पाते हैं, हमारा उसके हिसाब से बेंट ऑफ माइंड नहीं होता है, रिस्क एपिटाइट नहीं होता है, उतनी समझ नहीं होती है, शायद भाग्य साथ नहीं देता है या हमारा मन नहीं करता है। जो चीज आप ठीक नहीं कर रहे हैं, जिसमें परिणाम लगातार खराब मिल रहे हैं, नुकसान हो रहा है, उसको छोड़िए। बाजार में बहुत से अवसर छिपे हुए हैं, जहां पर आपको सफलता मिल रही, जो चीज आप अच्छा कर सकते हैं वो कीजिए। जो नुकसान कहीं से हुआ है उसकी भरपाई कोई और रणनीति कर देगी। अगर मान लीजिए ऑप्शन में आप सफल नहीं हुए तो आप निवेश करके इस लॉस को पूरा कर सकते हैं। हाँ, निवेश करने में, स्टॉक्स खरीदने में, लॉस पूरा होने में समय लगता है, धीरे धीरे करके शेयर चलते हैं, लेकिन आप ज्यादा कॉन्फिडेंस के साथ, कम रिस्क के साथ अपने लॉस को पूरा कर पाएंगे। तो अगर लॉस हुआ है, कभी भी ये मत सोचिए कि जहां सिक्का गिरा है वहीं पर उसको खोजना है। अगर ऑप्शंस में नुकसान है तो ऑप्शंस करके ही तो लॉस पूरा होगा, ये मत सोचिए। हो सकता है कि आप ऑप्शन के लिए न बने हो, हो सकता है कि अभी तक पूरी समझ ना हो, तो इसीलिए जरूरी है कि stick to what you are good at. एक मैं आपको बताता हूं, देखिए आज से नहीं देख रहा हूं ट्रेडर्स को, 20 साल से ज्यादा हो गए हैं मुझे हर भांति के ट्रेडर के साथ काम करने का, उनके अनुभवों से सीखने का, उनको सिखाने का, हाथ पकड़ने का, कई बार कान खींचने का भी अवसर मिला है। तो एक बात बड़े दावे के साथ आपको कहता हूं कि हर व्यक्ति का अपना एक नेचुरल गेम होता है। जैसे अगर आप बॉलर सोचे कि मैं बैट्समैन बन जाऊं या बैट्समैन सोचे मैं बॉलर बन जाऊं, तो फिर सफलता उस तरह की नहीं मिलती है। तो याद रखिए कि you have a natural talent for some kind of trading. आपका जो सेटअप है वो एक पर्टिकुलर तरह की ट्रेडिंग के लिए सूटेड है, वही कीजिए, वही कीजिए, उसी पर फोकस कीजिए।
और वही करेंगे तो परिणाम मिलेंगे। किसी किताब में नहीं लिखा है कि ये सब कुछ आपको करना है। अगर ऑप्शन ट्रेड हो रहे हैं तो हमें ऑप्शन भी करने हैं, बिटकॉइन ट्रेड हो रहा है तो हमें बिटकॉइन भी करना है, कहीं नहीं लिखा है। वो कीजिए जिससे पैसा बनता हो। अपने परिणाम देखिए कि मैंने चार चीजें ट्राई की। पहले मैं ऑप्शन ट्रेड किया करता था, फिर मैंने ये स्टॉक्स ले रखे थे, किसमें प्रॉफिट आया देखिए एक बार, सबसे ज्यादा प्रॉफिट कहाँ आया, सबसे कम स्ट्रेस के साथ कहाँ आया, वहाँ फोकस कीजिए। कुछ समय पहले, पिछले दो सप्ताह पहले शायद या एक सप्ताह पहले, एक वीडियो मैंने आ, लाया था और वो वीडियो था ट्रेडिंग का महामंत्र। तो आप सबसे मेरा आग्रह है कि एक बार उस वीडियो को जरूर देखिएगा, नहीं देखा हो तो जरूर देखिएगा। याद रखिएगा कि ट्रेडिंग में सफलता तभी आती है when you are stress free. This is a mental game, mental game है ये। तो चाह करके भी इसमें आप सफल नहीं हो सकते जब तक दिमागी रूप से आप सशक्त ना हो। वज्र जैसी शक्ति आपको चाहिए, ठोस होना पड़ेगा आपको। देखिए प्रॉफिट का पोजीशन है और अभी तक उसमें एग्जिट नहीं आया, तो किसने कहा है एग्जिट करने के लिए? वेट कीजिए, क्यों जल्दबाजी में हैं आप? उसी तरह से अगर आपको नुकसान हो रहा है, देख रहे हैं गिर रहा है, मन में कह रहा है आपको मन कि भाई निकल जाओ अभी और नीचे जाएगा, पक्की बात है, पिछली बार भी यही हुआ, तो निकल क्यों नहीं रहे हैं, वेट किसका कर रहे हैं? क्योंकि उस तरह के कठोर फैसले लगातार लेते रहेंगे, स्ट्रेस कभी नहीं होगा, हमेशा सफलता मिलती है, हमेशा आपका मन, जो मानस से संतुलित रहता है। ट्रेडर के लिए मेंटल एनर्जी प्रिजर्व करना, मेंटली कंफर्ट जोन में रहना बहुत जरूरी काम है। तो you have to be tough mentally if you want to be successful as a trader. ये चीज देखिए मैं कह रहा हूं, मुझे पता है कि आप पर इसका कोई खास असर नहीं पड़ेगा, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूं क्योंकि यही पूरे कार्यक्रम का मर्म है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो my request to you is focus, focus on becoming mentally tough. और इसके लिए आपको प्रयास करना है। कैसे होगा इस पर मैं बोरिंग वीडियोस लाता रहूँगा जिससे कि आप मेंटली और टफ हो। कई सारे प्रश्न अदालत के सामने हैं, बहुत ही शानदार संदेश आप लोग भेज रहे हैं और जन्म दिवस पर जो शुभकामनाएँ आपने भेजी हैं, वाकई में आज लग रहा है कि पूरा परिवार मिलकर के जन्म दिवस मना रहा है। बहुत खुशी मिल रही है मुझे और मैं उम्मीद कर रहा हूं आपको भी खुशी मिल रही हो। हाँ भाई, केक तो मैं सबको नहीं भेज पाया, लेकिन मेरी ओर से केक जरूर खाइएगा, कुछ ना कुछ मीठा आज खा लीजिएगा जिससे कि मुझे भी लगे कि हाँ सभी लोगों ने मिलकर। और हाँ, एक सुझाव किसी का आया था अभी शुरू शुरू में कि क्यों ना हम ऐसा करें कि सब लोग एक जगह मिलकर वाकई में रियल पार्टी करें, तो कभी ईश्वर ने चाहा तो ये भी संभव होगा, बिल्कुल होगा। हाँ, एक बात आपको बतानी है कि बहुत जल्द आप मुझे एक यात्रा पर देखेंगे और उसकी पूरी जानकारी आपको देखूं दूँगा बहुत जल्द। और ये यात्रा ऐसी यात्रा आपने कभी देखी नहीं होगी, तो this will be वेरी सून और सारी जानकारी उसकी मैं आपको देने वाला हूँ बहुत जल्द। तो बहुत कुछ हो रहा है इस चैनल पर, वाह गजब। हमारे शेख साहब हैं, लिख रहे हैं कि सर मैंने ऑलरेडी गुलाब जामुन खा लिया है, तो मेरी जन्म दिवस की जो अवसर पर मिठाई खाने का शगुन है वो शेख साहब कर चुके हैं। गुलाब जामुन खाकर आप सबसे मेरा निवेदन है कुछ ना कुछ जरूर खाइएगा, कुछ ना कुछ मीठा आज जरूर चखिएगा, और बड़ा मेरी ओर से तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका जो शुभकामनाएं लगातार आ रही हैं उनके लिए अनेकों ढेरों शुभ धन्यवाद आप सबका। Thank you so much. अच्छा, अब देखिए हमने बात तो इंश्योरेंस कंपनी की की, लेकिन चार्ट नहीं देखे। अच्छा, एक हमारे प्रियम जी हैं, वो कह रहे हैं मेरा भी जन्मदिवस है, तो आपको भी शुभकामनाएं अनेकों हम सबकी ओर से। नरेंद्र कंदोई साहब लिख रहे हैं कि मैं कलाकंद खा रहा हूं आपके जन्मदिवस पर, वाह गजब, मुंह में पानी आ गया। वैसे भी डिनर का समय है, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। पोकरना से जुड़े हुए हैं जय लाहौरी साहब, अमोल फलके साहब आ गए, विशाल भारद्वाज जी भी जुड़ गए हैं, और ललित मोहन जी आ गए, महेंद्र यादव आ गए हैं, देवव्रत भट्टाचार्य जी आ गए हैं। अच्छा, एक सवाल देवव्रता जी ने पूछा है तो मैं इनका सवाल ले लेता हूं, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है इनका। इनका सवाल ये है कि हैप्पी बर्थडे सर जी, ट्रेडिंग का पैसा कितना सेविंग्स में और फिर कितना कैपिटल डालें? अच्छा, तो मेरे ख्याल से सवाल शायद ये है कि मान लीजिए प्रॉफिट आया, अब प्रॉफिट आ गया, बहुत सारे लोगों को हाल की तेजी में प्रॉफिट बनाया, तो कई लोग इस आ, समस्या में से जूझते रहते हैं कि हम कितना पैसा निकाल लें, कितना पैसा लगे रहने दें और कैसे इसको मैनेज करें। देखिए, प्रॉफिट निकालना जिसको हम कहते हैं स्किमिंग ऑफ प्रॉफिट्स, यानी कि कुछ ना कुछ पैसा निकालते रहना चाहिए, बहुत जरूरी होता है। अरे वाह, बहुत बढ़िया। अमित गुप्ता जी लिख रहे हैं कि आपका जन्मदिवस गुरु पूर्णिमा की तरह हमारे लिए होता है। अरे बहुत बड़ी बात कही आपने, धन्यवाद आपका। और जो मैं आपसे कह रहा था कि प्रॉफिट जो है उसको समय समय पर लेना बहुत जरूरी है और उसके लिए भी एक रणनीति बनाना चाहिए। तो बजाय इसके कि एडहॉक करें, यानी कि जब मन करे या कुछ जरूरत आन पड़े तब पैसा निकालें, इसके बजाय एक तय ढंग से अगर आप विड्रॉल करते हैं तो एक तो देखिए क्लैरिटी मिलती है, और जब आपका पोर्टफोलियो, आपका इन्वेस्टमेंट साइज बड़ा हो जाएगा तब आपको महसूस होगा कि एक प्लान होना चाहिए, वरना बड़े, बड़े डिसरप्शंस हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए आपने अच्छा प्रॉफिट कमाया, आप मन कर रहा है कि गाड़ी ले लेते हैं, अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, तो ये भी लगता है कि कैपिटल कम हो जाएगी, तो ये पशुपेश रहता है। तो याद रखिए, you have to develop a plan. तो प्लान बनाइए और उस प्लान के अंतर्गत विड्रॉल कीजिए, लेकिन विड्रॉल करते रहना चाहिए, प्रॉफिट को भोगते रहना चाहिए। बहुत सारे मैंने ट्रेडर्स ऐसे देखे हैं, हाई रिस्क ट्रेडिंग करते हैं, जो पैसा आता है उसको फिर से रिस्क पर लगा देते हैं और ये कंपाउंडिंग करते रहते हैं। बड़ी अच्छी बात है। कभी कोई चीज गलत हो जाए तो काफी जो प्रॉफिट है वो चला जाता है। तो याद रखें, कुछ स्किमिंग ऑफ प्रॉफिट्स यानी कि प्रॉफिट का कुछ हिस्सा समय-समय पर ले लेने में हर्ज नहीं है। हाँ, it should be planned and it should be with the idea कि भाई बहुत थोड़ा सा प्रॉफिट लगातार लेते रहेंगे, लेकिन जो मेन पोर्शन है प्रॉफिट का उसको री इन्वेस्ट करेंगे। इस प्रकार का प्लान बनाइए और आप देखेंगे, जब देखिए जब आप कहते हैं मैं प्रॉफिट को वापस लगाऊंगा तो इससे तय होता है कि आपका अभी भी विश्वास है अपने एबिलिटी में, अपने मॉडल पर। ये बहुत जरूरी चीज है। अरे वाह, बड़े अच्छा। एक अभी अभी किसी ने लिखा है वीकली टू प्रॉफिट वालों ने कि भाई हमने गाड़ी खरीदी है साढ़े सोलह लाख रुपए के। गजब, बहुत बढ़िया। एक विपिन दुआ साहब है, वो कह रहे हैं कि सर आप इतना मीठा बोलते हैं कि मिठाई की आवश्यकता नहीं होती, अब उसके लिए मुझे मिठाई खानी पड़ जाती है विपिन जी, लेकिन फिर भी मिठाई खाइएगा, आज तो जन्मदिवस है, आज बनती है। बहुत सारे लोग आजकल कैलोरी कॉन्शियस हो गए हैं, इस वजह से नहीं खाते मिठाई, लेकिन आज कम से कम आज के लिए परहेज बंद कीजिए। सारिका जी कह रही हैं कि हैप्पी बर्थडे सर, कल मेरा बर्थडे है। अरे वाह, बहुत बढ़िया सारिका जी, आपको हम सभी की ओर से एडवांस शुभकामनाएं। एलआईसी का मैंने तीन मंथ से देख रही हूं, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बहुत बढ़िया, और उसमें दस परसेंट बढ़ा, बिल्कुल ठीक आप कह रही हैं, inverse head and shoulder pattern बना हुआ है, बिल्कुल सही आपने कहा है। एक जितेंद्र जैन साहब हैं, वो कह रहे हैं कि सर मैं केवल आज से नहीं बल्कि पूरे सप्ताह में जो है आ, मीठा खा रहा हूं, पूरे सप्ताह से। बहुत बढ़िया, ग्रेट, गजब, बहुत बढ़िया। तो शानदार मिठाई लोग सेवन कर रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, और हम लोग बात कर रहे हैं बाजारों की। अच्छा, कई सारे लोग कह रहे हैं कि भाई बर्थडे स्पेशल पर कोई ना कोई चार्ट की चर्चा होनी चाहिए, तो ठीक है, कुछ चार्ट्स मैं आपके सामने पेश करता हूं। अच्छा, उससे पहले कुछ प्रश्न थे जो कि लंबित हैं अदालत के सामने, तो वो निपटा दिए जाएं। अब जन्म दिवस है लेकिन काम तो करना ही है, तो आइए एक चार्ट देखते हैं। आईओएल केमिकल का प्रश्न आया था इस पर, ये आईओएल केमिकल है। अब इसमें देखिए चार्ट अच्छा हुआ है पहले की तुलना में, पहले काफी कमजोर था, लोअर पिक्स बन रही थी, अब हम देख रहे हैं हायर बॉटम बन रहे हैं, तो चार्ट पर दिशा परिवर्तन होते हुए नजर आ रहा है, तो इसको गंभीरता से लिया जाना चाहिए। रेजिस्टेंस चार्ट पर 500 पर दिखती है, तो यहां एक लाइन डाल दें, लाइन ऑफ कंट्रोल मेरे राय में 280 पर डालनी चाहिए, लेकिन इमीडिएट लाइन ऑफ कंट्रोल 366 पर रख सकते हैं। तो 366 का लेवल मार्क कर दें, 500 का लेवल मार्क कर दें, बस चार्ट अपनी कहानी स्वयं कहेगा आपको। और ये बात आपको साफ चार्ट देखकर समझ जानी चाहिए कि भाई जो पहले लोअर पिक्स बन रही थी अब उसमें तब्दीली आ गई है और लगभग 3-6 महीनों से स्टॉक में हायर बॉटम बन रहे हैं। ये आपको चार्ट देख करके पता लग जाएगा। तो ये आई ओ एल केमिकल का चार्ट है। आइए गल्फ ऑयल का चार्ट भी देखिए। ये गल्फ ऑयल का चार्ट है, गजब का राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना, शेयर में हमने जबरदस्त तेजी बनते हुए देखी और उसके बाद अब इसमें मोमेंटम बन रहा है, हायर बॉटम बन रहे हैं, चार्ट अच्छा है, ब्रेकआउट हुआ है। तो सावधानी रखिए, लाइन ऑफ कंट्रोल अंकित कीजिए, सबसे पहला काम कीजिए, कोई भी चार्ट आपके सामने लाया जाए सबसे पहला काम ये जीवन रेखा डाल देनी है चार्ट पर। ये लाइन डालते ही सारी समस्याएं थोड़ी कम लगने लगती हैं, चार्ट का खतरा थोड़ा काबू में आता हुआ दिखता है। तो ये रेखा डालने में हर्ज नहीं, कैसे डालनी है कि अभी तक आप अदालत में कई बार समझ चुके हैं। जीवंत उदाहरण से हम हर सप्ताह लाइन ऑफ कंट्रोल डालना सीखते हैं और अगर अभी भी आपके चार्ट पर लाइन ऑफ कंट्रोल नहीं डली हुई है तो फिर आप बड़ी गलती पर हैं। और मेरा आपको सख्त हिदायत यह है कि जो चार्ट आप देखें, जिस टाइम फ्रेम पर काम करते हो, डेली, इंट्राडे, वीकली, मंथली, जो चार्ट टाइम देखना पसंद करते हो, ये जीवन रक्षक रेखा जरूर चार्ट पर अंकित कर लें। तो लाइन ऑफ कंट्रोल हमने डाली पांच सौ छब्बीस रुपए पर और ये चार्ट है गल्फ ऑयल लुब्रिकेंट्स का, जबरदस्त तेजी बन रखी है, चार्ट अच्छा है, कंपनी भी अच्छी है, तो अच्छा चार्ट है। अच्छा, एक सवाल आया था टीसीएस पर। अच्छा, अब इसमें रेजिस्टेंस कहाँ है ये सवाल है, तो रेजिस्टेंस चार्ट पर यहां दिखता है, आ, ये लेवल है 790 800, काफी दूर है। टीसीएस का चार्ट देख लेते हैं। हम्म, ये टीसीएस का चार्ट है भाई, ठीक चार्ट है, रेंज में कंसोलिडेशन चल रहा है और हम देख ही रहे हैं कि निफ्टी आईटी इंडेक्स में भी कुछ हरकत है। कुछ एक आईटी कंपनीज बड़ी तेजी से ऊपर गई, टीसीएस रुका हुआ है, कई सारे कारण हैं उसके। रेजिस्टेंस की रेखा डाल दीजिए, सपोर्ट की रेखा डाल दें, अंकित कर दें चार्ट पर और ये देखें कि बाजार में इससे बेहतर विकल्प हैं क्या। तो आप पाएंगे कि और ऐसे चार्ट्स हैं जहां अच्छा मोमेंटम बन रहा है, अच्छा मॉडल बना हुआ है, वहां दिमाग लगाएं, वहां पर फोकस करें। तो जिन चार्ट्स पर से अच्छे रिटर्न आ रहे हैं, चार्ट्स अच्छे हैं, मजबूती दिख रही है, वहां फोकस करें। देखिए, हमारे पास पैसा सभी लोगों के पास, चाहे आप कितने धनाढ्य क्यों ना हो, पैसा हमेशा सीमित होता है और इस सीमित पैसे का सही इस्तेमाल करके सही शेयर्स में निवेश करना ही इस पूरे खेल का उद्देश्य है।
तो इसके लिए आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और सही शेयर्स का चुनाव करना पड़ेगा और उसके लिए कुछ सीखना पड़ेगा, बहुत जरूरी है ये। अच्छा देखिए, बहुत सारे लोग सीखने से कतराते हैं। मुझे कई सारे ऐसे लोग मिलते हैं, कहते सर ये बता दो ना कि क्या बढ़ेगा, कहाँ सिखाने के फेर में पड़ रहे हो, सीखने की अब हमारी उम्र कहाँ है, ये कहना है लोगों का। भाई देखिए, सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। हमारे नौकरी से आजादी कार्यक्रम में पिचासी वर्षीय लोग भी जुड़े हुए हैं और काफी युवा लोग जुड़े हुए हैं, तो कोई उम्र नहीं है। सीखिए, एक बार सीखेंगे तो नए आपको कॉन्सेप्ट समझ आएंगे, नए ढंग से आप काम करेंगे। हाँ, सीखने में समय देना पड़ता है और उसके लिए थोड़ी मेहनत भी करनी पड़ती है, लेकिन सीखिए। और कई सारे विकल्प हैं सीखने के। नौकरी से आजादी कार्यक्रम में टीकेपी है उन लोगों के लिए जो काफी चार्टिंग जानते हैं लेकिन इसको प्रोफेशनली करना चाहते हैं, साथ में निरंतर जुड़े रहना चाहते हैं, उनके लिए टीकेपी है। और नौकरी से आजादी कार्यक्रम है जिसके जरिए आप चार्टिंग के वो मंत्र सीख सकते हैं, वो कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं जो किसी किताब में नहीं होते हैं। और उसकी वजह क्या है कि किताबें एक सब्जेक्ट मैटर की तरह लिखी जाती हैं, असल जीवन में जो चीज कारगर है या सफल है, सफल होने की संभावना जिन चीजों की है, उसके बारे में कम जिक्र होता है किताबों में। तो न किसी किताब से ना ही किसी कोर्स से ये चीजें जानी जा सकती हैं। तो इसीलिए जरूरी है कि आप नौकरी से आजादी कार्यक्रम से भी जुड़े। कई सारे लोगों के प्रश्न आए जो अभी तक एनएसए में नहीं जुड़े हैं कि एनएसए का बारहवां सीजन कब आ रहा है। तो बहुत जल्द एनएसए 12 आने वाला है और एनएसए 12 बड़ा ही शानदार होगा और उसका भी, अ, सारा डिटेल्स जब कभी वो लॉन्च होगा इसी मंच से आपको मिलेंगी। आ, तो देखिए, कई सारे ऐसे चार्ट्स हैं जिन पर प्रश्न आ रहे हैं, लोगों के मन में अलग-अलग सवाल हैं। अच्छा, अभी किसी ने पूछा है कि सर कोर्स के बारे में और डिटेल्स सर बताइए। तो कोर्स हमारा नौकरी से आजादी कार्यक्रम है और नौकरी से आजादी कार्यक्रम के 11 सीजन हो चुके हैं, 12वां सीजन आने वाला है। तो अगर आप राह देख रहे हैं एनएसए कार्यक्रम की तो 12वां सीजन आएगा, जरूर जुड़ जाइएगा। सीटें कम होंगी, समय कम होगा, इसी मंच से आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले टीकेपी शुरू हो रहा है दिसंबर में, और अगर अभी तक आप टीकेपी से नहीं जुड़े हैं तो मेरा आप सबसे अनुरोध है कि जरूर जुड़ जाइए। टीकेपी गजब का कार्यक्रम है और दिसंबर में शुरू होने जा रहा है टीकेपी 6। तो इसीलिए सबसे मेरा आग्रह है कि जरूर जुड़ जाइए। पिछले सप्ताह भी आपको मैंने टीकेपी 6 के बारे में बताया था, फिर एक बार क्या करें।
भाई देखिए, टीकेपी का ये सीजन बहुत ही खास है, दिल के करीब है, क्योंकि इस सीजन का फोकस है लंबी दूरी के पैसे पर। जी हाँ, जितना जरूरी ट्रेडिंग है, जितना जरूरी ऑप्शंस है, उतना ही जरूरी, बल्कि उससे भी ज्यादा जरूरी है इन्वेस्टमेंट और पोजिशनल ट्रेडिंग। और ये मेरे दिल के करीब है और यही फोकस है इस क्वार्टर का टीकेपी के। जी हाँ, टीकेपी में इस क्वार्टर में हम फोकस करेंगे इन्वेस्टमेंट के उन आइडियाज पर, उन स्ट्रेटजीज पर जिसकी चर्चा कम होती है। नए कॉन्सेप्ट सीखते चलेंगे, हर सप्ताह बात करेंगे और धीरे-धीरे आप देखेंगे आपकी इन्वेस्टिंग, आपकी पोजिशनल ट्रेडिंग में चार चाँद लग जाएँगे। बिल्कुल स्ट्रेस फ्री ढंग से किस तरह से निवेश की रणनीति, ट्रेडिंग की रणनीति बनाते हैं, ये जानेंगे टीकेपी के आगामी सीजन में। तो बिना समय गंवाए तुरंत रजिस्ट्रेशन कराएँ। तो ये बात हुई टीकेपी सिक्स की, जो कि शुरू होने वाला है और आप सबसे मेरा आग्रह है कि तुरंत प्रभाव से इससे जुड़ जाइए। एक चार्ट की चर्चा करेंगे और ये चार्ट है पीबी फिनटेक यानी कि पॉलिसी बाजार का। और अभी-अभी किसी ने प्रश्न किया था कि पॉलिसी बाजार का चार्ट देखिए, तो लीजिए आपके सामने, मुझे चार्ट पसंद आता है। देखिए रेजिस्टेंस टूटी और उस रेजिस्टेंस के लेवल के ऊपर पॉलिसी बाजार ट्रेड कर रहा है। आठ सौ तेईस रुपए का भाव है। तो हमने नीचे के लेवल पर डबल बॉटम बनते हुए देखा, काफी पिटाई हुई लिस्टिंग के बाद, लेकिन उसके बाद रिकवरी भी अच्छी हुई और अब चार्ट पर ब्रेकआउट भी दिख रहा है। तो पॉलिसी बाजार बिल्कुल, जिस किसी ने भी प्रश्न किया शायद यही ब्रेकआउट की रेखा टूटते हुए देखी होगी, तो आपका बिल्कुल एनालिसिस दुरुस्त है। वाकई में रेजिस्टेंस टूटती हुई इस चार्ट पर आठ सौ के आसपास की दिखाई पड़ रही है। आठ सौ पच्चीस पर बंद हुआ पीबी फिनटेक यानी पॉलिसी बाजार। और देखिए अगर इंश्योरेंस में तेजी है तो उसका रब ऑफ इफेक्ट तो इस चार्ट पर आना स्वाभाविक सी बात है। ये शेयर भी इंश्योरेंस से जुड़ा है। अच्छा, एक हमारे रंजीत जी पूछ रहे हैं कि ठीक है, उनका ये कहना है कि भाई सवाल मेरा टीसीएस पर नहीं बल्कि टीसीआई पर था, मैं क्षमा चाहता हूं। और दूसरा उनका ये कहना है कि सीएसबी यानी कि कैथोलिक सीरियन बैंक के चार्ट को भी देखिए। इसमें समस्या क्या है कि ये रुका हुआ है। तो आइए चार्ट देखते हैं। सबसे पहले सीएसबी यानी कि कैथोलिक सीरियन बैंक, ये आपके सामने जबरदस्त तेजी बनी इस सप्ताह, गजब। और आपने देखा कि लगभग तीन सौ अस्सी के आसपास आकर के बंद हुआ, तो अच्छा अपस्विंग है, बड़ा ब्रेकआउट हुआ चार्ट पर और ये हुआ है तीन सौ साठ रुपए के ऊपर। तो सीएसबी यानी कि कैथोलिक सीरियन बैंक जरूर स्टडी कीजिए, गजब की तेजी बन रही है और चार्ट अच्छा है। और मैं आपसे अभी जो एक बात कह रहा था ये उसी कॉन्टेक्स्ट में मैं कहना चाहता हूं। देखिए अभी मैं आपसे कह रहा था कि जब कभी किसी स्टॉक या सेक्टर में आप देखते हैं कि अंडर परफॉर्मेंस चल रही है, जैसे आजकल बैंकिंग शेयरों की अंडर परफॉर्मेंस चल रही है, कुछ एक बैंक ऐसे हैं जो इस अंडर परफॉर्मेंस में भी नए हाइस बना रहे हैं, बड़ी तेजी दिखा रहे हैं, ताकत का परिचय दे रहे हैं। तो याद रखिए कि जो कमजोर बाजार में ताकतवर हो, जब उसका पूरा सेक्टर कमजोर हो तो लेकिन वो अलग अपने पूरे समूह से अलग चल रहा हो, तो मान करके चलिए कि उसमें कुछ ना कुछ विशेष बात है। और यही सीएसपी में हम देख रहे हैं, बैंक स्टॉक्स अंडर परफॉर्म कर रहे हैं, ये लाइफ टाइम हाई पर है, तो जरूर इस चार्ट को स्टडी करें। लेवल टूटता हुआ दिखा तो बिल्कुल आपने सही पहचाना। रहा सवाल टीसीआई, तो ये आपके सामने टीसीआई का चार्ट है। ट्रेवल कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया यानी टीसीआई ब्रेकआउट हुआ था, ब्रेकआउट के बाद कुछ कंसोलिडेशन हो रहा है, लेवल के ऊपर ट्रेड हो रहा है आठ सौ चालीस रुपए के आसपास। तो बिल्कुल आपने ठीक चार्ट चुना है। यहां पर भी एक पैटर्न बना है जिसको असेंडिंग ट्रायंगल कहते हैं। तो अगर आपने असेंडिंग ट्रायंगल देखा तो भी दुरुस्त आपने देखा और ब्रेकआउट आता हुआ चार्ट पर दिख रहा है। तो देखिए, जो चार्ट अदालत में हर सप्ताह आते हैं उन चार्ट्स की चर्चा अगले दो तीन सप्ताह में पूरा देश कर रहा होता है। तो मैंने अक्सर ये नोटिस किया है कि अदालत में जो चार्ट आया, हमने बात की, किसी ने प्रश्न किया, हमने उसके जवाब में चार्ट देखा और आप देखेंगे खुद कि कुछ ही समय में उस चार्ट की चर्चा होने लगती है। तो ये ताकत है अदालत की, क्योंकि आप सब लोग जुड़े हुए हैं, सब लोग अलग-अलग चार्ट देख रहे हैं और जो आज चार्ट सबसे अधिक भाता है आपको, जो सबसे इंटरेस्टिंग लगता है, उसकी चर्चा हर सप्ताह हम करते हैं। अच्छा, एक सवाल है, आ, आ, ये सवाल है हमारे शुभ सहुक जी का। शुभ सहुक साहब का सवाल ये है कि कभी मार्केट गिर जाए, जैसे कोरोना की वजह से गिरा था 2020 में, मार्केट क्रैश हो जाए और हमारा इन्वेस्टमेंट बड़ा हो तो कैसे हैंडल किया जाए, इस बात का डर लगता है। देखिए, कभी आप शुभ जी ये सोचिएगा कि ये जो हमारी निफ्टी है इसका अभी तक का सीएजीआर यानी कि सालाना रिटर्न अगर आप देखें तो चौदह पंद्रह फीसदी का है, फिफ्टीन परसेंट का सीएजीआर है, काफी सालों से चला आ रहा है, जो कि बाकी सारे एसेट क्लासेस के मुकाबले ज्यादा है। तो जब रिटर्न ज्यादा होता है तो खतरा भी ज्यादा होता है। मान करके चलिए कि रिस्क और रिटर्न दोनों का चोली दामन का साथ है, इन्हें इनका वियोग मुमकिन नहीं है, इनको आप अलग नहीं कर सकते। तो अगर देखिए रिस्क है तो ही रिटर्न है, और ये जो रिस्क आप जिसका जिक्र कर रहे हैं कि मान लीजिए कोई बड़ा क्रैश हो जाए, कोई ऐसी आपदा आ जाए, कोविड जैसा कोई संकट आ जाए, कहीं जंग छिड़ जाए। अब आप देख रहे हैं जंग की स्थिति तो चली रही है, खाड़ी में भी चल रही है, रशिया और यूक्रेन के बीच में भी युद्ध विराम तो हुआ नहीं है।
तो कभी मान लीजिए कोई अंतरराष्ट्रीय ऐसा युद्ध हो जाए, विश्व युद्ध हो जाए, कोई ऐसी घटना हो जाए जिसको हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि ऐसा हो सकता है, तो ये रिस्क तो हमेशा बना रहता है। और ज़रूरी नहीं है कि खतरा बाहर ही हो, कई बार ऐसे कारण बन जाते हैं, कोई बीमारी त्रासदी फैल जाती है जिसका अनुमान नहीं होता है, तो ये संकट, ये स्थिति हमेशा बनी रहती है। लेकिन देखिए, याद रखिए कि इसका असर केवल शेयर बाजार पर ही नहीं पड़ता है, इसका असर आपके जीवन के हर पहलू पर पड़ता है। मान लीजिए कोई बड़ी ऐसी बीमारी फैल जाए तो कारोबार पर भी इसका असर पड़ा। कोविड के समय कितने ही कारोबार बंद हुए, कितने ही दुकानें बंद हुई, कितने ही कारखाने बंद हुए, ठप हो गए, लोग बेरोजगार हो गए, तो ये स्थिति हमेशा रहती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम इन खतरों के चलते इनका इनका डर मान करके हम काम करना बंद कर दें। तो उसी तरह से ये खतरे हमेशा रहते हैं, हमेशा रहेंगे और इनका कोई बचाव नहीं है। अगर मान लीजिए कभी कोई मेजर क्रैश आएगा तो उसकी चपेट में सब आएँगे, जिसके पास भी इक्विटी एक्सपोजर होगा वो चपेट में आएगा। थोड़ी बहुत हेजिंग आप कर सकते हैं, लेकिन पूरी तरह से आप रिस्क फ्री नहीं हो सकते, क्योंकि अगर आप रिस्क को पूरी तरह हेज कर देंगे तो रिटर्न भी नहीं आएँगे। तो इसीलिए याद रखिए कि this is a risk that you have to learn to live with. तो इस खतरे को साथ में लेकर के चलना होता है, इस खतरे के बावजूद पैसा बनता है और इसी की हमें तैयारी रखनी होती है, प्रशिक्षण लेना होता है। और यही मकसद है इस चैनल का कि बिना किसी लाग लपेट के सही तरह से एक सही रणनीति बनाकर, सही माइंडसेट बनाकर के आगे चले। मुझे लोग सुझाव देते हैं कि सर ये जो बातें आप करते हैं, ये रिस्क मैनेजमेंट, साइकोलॉजी, ये सारी बातें रिटेल निवेशकों को कहाँ समझ आती हैं? भाई नहीं समझ आती हैं, इसीलिए तो ये बातें हो रही हैं। समझ आ गई होती तो ये बातें करना बंद कर देते। कुछ लोगों का कहना है ये बोरिंग बातें हैं, कहाँ इन चीजों में पड़ गए, कुछ ऐसा बताइए कि शेयर कौन सा चलने वाला है, या फिर ये बताइए कि कौन सा इंडिकेटर है चमत्कारी। देखिए सारी बातों की एक बात है, जब तक आपका दिमागी संतुलन ठीक नहीं होगा, मानसिक रूप से आप ठोस और तैयार नहीं होंगे, कितनी भी टिप्स मिल जाएँ आपको, कितने भी इंडिकेटर पता हो, कितने भी पारंगत हो जाएँ आप चार्ट्स में, फिर भी सफल नहीं हो पाएँगे। मैं आपको पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ, सारा खेल आपके इस दिमागी ताकत का है और इसी पर हम लोग काम कर रहे हैं। एक टॉक टू चार्ट साहब है जो लिख रहे हैं कि हैप्पी बर्थडे सर, निफ्टी 500 ट्रैक करता हूँ। वाह क्या जबरदस्त प्रश्न लिख रहे हैं। कह रहे हैं कि 5000 के आगे का लिस्ट कैसे बनाऊं, कौन से स्टॉक ऐड करूँ, और मन इंफ्रा इन्होंने 102 रुपए पे लिया हुआ है, क्या जबरदस्त तेजी बन रही, गजब। तो बहुत बढ़िया हमारे टर्टल हैं। मुझे कैसे पता है? क्योंकि देखिए टर्टल का संकेत चिन्ह इन्होंने लगा रखा है, इसका मतलब टर्टल है हमारे, तो इलीट प्रोग्राम है, टर्टल प्रोग्राम उसका हिस्सा है, गजब काम कर रहे हैं। तो बहुत शानदार चार्ट आपने चुना है। आइए मन इंफ्रा का चार्ट देख लेते हैं।
<clears throat> ये आपके सामने मन इंफ्रा, ओ हो हो, क्या गजब की तेजी बनी है, लगभग एक सौ छियासी रुपए, वन एट्टी सिक्स सुपर, बहुत बढ़िया, गजब की तेजी बनती दिख रही है, वन एट्टी सिक्स, वन नाइनटी तक गया। अ, इस सप्ताह आप देखें तो लगभग तीस फीसदी की तेजी, तो सौ रुपए में आपने लिया हुआ है तो गजब का। सबसे पहला काम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। देखिए कभी भी इस तरह का ट्रेड आ जाए हाथ में कि आपने सौ रुपए पर कुछ खरीदा और वो एक सौ नब्बे हो जाए, तो ऐसे में देखिए ये भी उतना ही मुश्किल और इंपॉर्टेंट डिसीजन है जितना कि लॉस के किसी ट्रेड से निपटना होता है। तो इसको हल्के में मत लीजिए, ये मत सोचिए कि हाँ जो मन आया वो कर लेंगे, प्रॉफिट आया तो तो काट ही लेंगे, चिंता काहे की। नहीं, प्रॉफिट में भी अगर समय से पहले काट दिया तो बड़ा दुख होता है, और दुख होना भी चाहिए क्योंकि जो प्रॉफिट आपको मिल सकता था वो हाथ से निकल गया। कई बार आपने सुना होगा कि प्रॉफिट बुक करके कोई बर्बाद नहीं हुआ। मैं दावे से कह सकता हूं लाखों लोग हैं जो बहुत प्रॉफिटेबल हो सकते थे, जल्दी प्रॉफिट बुक करने की वजह से सफल नहीं हो पाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और इसको आपको तरजीह देनी है, इंपॉर्टेंस देनी है। आ, कभी भी ऐसी स्थिति हो, सौ रुपए पर आपने शेयर खरीदा, एक सौ नब्बे हो जाए, जैसे आ, हमारे इंटरटल्स के साथ हुआ है। सबसे पहला trailing stop loss, line of control डालिए, कम से कम एक लेवल तय करके रखिए, प्रॉफिट को लॉक करते हुए चलिए, जिससे कि जो प्रॉफिट आ रहा है वो आप मिस ना कर दें, उसका कुछ हिस्सा छोड़ दें, कुछ हिस्सा चला भी गया तो कोई हर्ज नहीं है। पूरा मूव राइड करना है तो कुछ आपको हिस्सा सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार होना पड़ता है, लेकिन ऐसा ना हो कि प्रॉफिट आया छलावे की तरह छूमंतर हो जाए। कुछ हिस्सा, बड़ा हिस्सा उस प्रॉफिट का हम रिटेन कर पाए, इसकी रणनीति बनानी है और इसके लिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की पद्धति का पालन करना चाहिए। तो ये मन इंफ्रा का चार्ट और जबरदस्त चार्ट और शानदार काम हमारे टर्टल्स कर रहे हैं। और मुझे कैसे पता लगता है कि टर्टल्स गजब का काम कर रहे हैं? सारे टर्टल्स मुझे फोन नहीं करते हैं, सारे टीकेपी के सदस्य मुझे फोन नहीं करते हैं, संपर्क पे नहीं रहते हैं, लेकिन जो सवाल आप लोग अदालत में करते हैं, जो संदेश मुझे मिलते रहते हैं, उससे पता रहता है कि हमारे टर्टल सेनानी गजब का अद्भुत प्रदर्शन कर रहे हैं। और ऐसा बाजार था पीछे जिसको लेकर के लोग बड़े अधीर हो रहे थे, बड़े चिंतित हो गए थे। उस समय भी बहुत ढाढ़स रखा, बहुत ही संयम और बहुत मैच्योरिटी के साथ आगे बढ़े टर्टल्स और हमारे सेनानी गजब का काम कर रहे हैं। और जो भी हमें सुन रहे हैं आज अदालत में, जो भी जुड़े हुए हैं आज जन्म दिवस के अवसर पर इस विशेष अदालत में, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको आपके भविष्य के लिए। और मैं आप सबसे बहुत उम्मीदें रख करके चल रहा हूं, तो उम्मीद करता हूं कि और बेहतर प्रदर्शन आपकी ओर से होगा। ग्रेट। अच्छा, तमाम चार्ट्स पर चर्चा हम लोगों ने की, आइए एक चार्ट की चर्चा करते हैं और तो देखिए, कई सारे चार्ट हमने देखे। मन इंफ्रा का चार्ट अभी अभी हम देख रहे थे, एक चार्ट और देखते हैं और ये चार्ट है एनआईए यानी कि न्यू इंडिया एश्योरेंस का आपके सामने चार्ट है। और क्या गजब की तेजी इस सप्ताह आई, हमने देखा बड़ा ब्रेकआउट हुआ, 175 के सीने को चीर करके 200 के ऊपर जाकर के न्यू इंडिया एश्योरेंस बंद हुआ। गजब का मोमेंटम और इसी सप्ताह सैंतीसवीं सदी की तेजी। अब कुछ ने कल्पना की थी एनआईए जैसा बोझिल शेयर जो कि इतने समय से नहीं चला, एक ही सप्ताह में सारे रिकॉर्ड बंधन तोड़ देगा। इस चार्ट का उल्लेख करने का एक उद्देश्य है कि इससे एक संदेश मिलता है, एक पाठ हमें सीखने को मिलता है, वो ये है कि देखिए, जब चार्ट पर तेजी बननी होती है तो समय नहीं लेता शेयर बढ़ने के लिए। तो ये कभी नहीं सोचना चाहिए कि हमारा शेयर नहीं चल रहा है, नहीं चल रहा है, धीरज रखिए, एक सप्ताह में पूरी कसर निकाल देता है शेयर। तो शेयर्स को चलने में समय नहीं लगता, लेकिन मन बनाने में समय लगता है। तो इसीलिए चार्ट्स देखते रहिए, धीरज रखिए। और बाजार में भी सेम चीज है, कई बार ऐसा होता है छह-छह महीने तक, साल-साल भर तक कोई रिटर्न नहीं आता है, लोग बड़े परेशान हो जाते हैं, बाजार छोड़ करके कहीं और लग जाते हैं, और फिर जब वो छोड़ देते हैं तब देखते हैं बाजार तो डबल ट्रिपल हो गया, वो शेयर रखे होते तो कहां से कहां पहुंच जाते। तो बाजार तेजी में है और अगर हम तेजी के बाजार में नहीं कमा पाए तो फिर कब कमाएंगे। तो इसीलिए आज बर्थडे पर आप सबको मेरा एक ही संदेश है कि लामबंद हो जाइए, पूरी तरह तैयार हो जाइए, कमर कस लीजिए। आने वाला समय हम सभी का है और हमें इसका भरपूर फायदा उठाना है। हाँ, हमें पूरे रिस्क को फॉलो करना है, सारी चीजों का ध्यान रखना है। अजय चौधरी जी का धन्यवाद करेंगे। और जो भी लोग जिन जिस किसी ने भी आज जन्म दिवस के अवसर पर शुभकामनाएं भेजी, आपको इंडिविजुअली मैं thank नहीं कर पाया, लेकिन सभी लोगों को मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, you did wonderful. अच्छा, दो सवाल हैं। एक तो बड़ा अच्छा टिप्पणी हमारे नीरज कुमार जी भेज रहे हैं कि भाई आपकी हिंदी बड़ी अच्छी है, धन्यवाद आपका नीरज जी, बड़ा प्रेम है मुझे भाषा से, आ, अपनी भाषा यानी कि हिंदी से भी और अन्य भाषाओं से भी मुझे बड़ा लगाव है। अच्छा, एक प्रश्न किसी ने किया है, बड़ा ही गंभीर और बहुत जटिल प्रश्न पूछा है कि आप आज कितने वर्ष के हो गए हैं। ये प्रश्न करने वाले निखिल जी हैं कि सर आज कितने साल के हो गए हैं आप। तो ये जानकारी बेहद गोपनीय है और इसका खुलासा मैं नहीं करूंगा, लेकिन हाँ, अंदाजा लगाने के लिए, अटकलें लगाने के लिए आप पूरी तरह से मुक्त हैं। तो यह है सवाल, इसका जवाब नहीं मिलेगा, लेकिन बहुत अन्य सवालों के जवाब हमने लिए दिए और बहुत अच्छा लगा। और अब वाकई में लग रहा है कि आज बर्थडे है, क्योंकि बर्थडे आप पूरा हो गया, आप सबसे भेंट हो गई, बातचीत हो गई, आपके सामने प्रकट होकर के आपकी बातचीत आपसे करके वाकई में दिल को बड़ा संतोष मिल रहा है। महावीर रावत जी का अनुमान है कि 35 वर्ष होगी मेरी उम्र, और नीरव जी हैं जिन्होंने दिल जीत लिया ये सोचकर कि 21 वर्ष का मैं नवयुवक हूं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप करते रहिए यही सोचते रहिए और धन्यवाद करूँगा आप सभी का। मुझे पता है सबके डिनर का समय हो गया, नौ बजने को है, तो और समय नहीं लूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, थैंक यू सो मच मेरे बुलावे पर आज पार्टी में आने के लिए। अपना ख्याल रखिएगा और फिर मिलेंगे। कब मिलेंगे? रविवार को फिर मिलेंगे और रविवार को होगा चार्ट ऑफ द वीक। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, have a great week ahead and all the very best. Thank you so much. धन्यवाद।